सो अस्सलाम आदाब दोस्तों, वेलकम है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल पर snake catcher abid में। और आज दोस्तों आपके लिए आज मैं लेकर के आया हूँ एक नया टॉपिक, और जितने भी रेस्क्यूअर्स हैं ख़ास तौर पे उनके लिए ये टॉपिक अच्छा रहेगा, और नहीं भी हैं तो जो भी हैं, अगर आपको सांपों से प्यार है या सांपों के बारे में जानना आपको पसंद है तो ज़रूर आपके लिए वीडियो इंटरेस्टिंग होने वाला है। दोस्तों आज मैं बताने वाला हूं कि अपने भारत में, अपने इंडिया में जो बोवाडाई जो फैमिली है उसकी क्या स्पीसीज़ हैं और उनमें क्या डिफरेंस है, और उनमें जो भी गलत फहमियां हैं उनका निवारण आज मैं लेकर के आया हूं दोस्तों। लेकिन इन सब चीज़ों से पहले आ, वही बात है, मैं चाहता हूं अगर आप हमारे यूट्यूब पर चैनल पर अभी नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और उसी के साथ साथ जो घंटी वाला ऑप्शन है उसको दाब दें और ऊपर वाली घंटी यानी ऑल बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें, ताकि जो भी मेरी नई वीडियो मैं अपलोड करता हूँ उसका मैसेज आपको तुरंत मिल जाए। सो दोस्तों तो चलते हैं, वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले रेड सैंड बोवा के बारे में बताते हैं। आप इसकी इमेज देख लें, ये इस तरह का दिखता है, लगभग आप सभी लोग जानते होंगे। हो सकता है जो सांपों के बारे में नहीं जानते हैं उनको ये ना पता हो, तो आप लोग पहचान लें। ये है रेड सैंड बोवा और इसे ही आ, बोला जाता है do munh ka samp और डबल इंजन, और ये सबसे ज़्यादा अपने भारत देश में देखा जाता है और लोग इसी के बारे में सबसे ज़्यादा जानते हैं। इसके अलावा दो सांप और हैं, उनके बारे में बताते हैं आपको। तो दोस्तों सैंड बोवास के अगर हम बात करें तो बोवास के जो भी जितनी भी स्पीसीज़ हैं ये सारे के सारी नॉन वेनमस होती हैं, यानी पूरी तरह से विषहीन बिना जहर वाली स्पीसीज़ होती हैं, और ये सब के सब बहुत ही शांत और शर्मीली स्पीसीज़ हैं। और अगर हम इनकी बात करें प्रजनन की और इनकी रिप्रोडक्शन की, तो मैं बता दूं कि ये सब के सब सीधे बच्चों को जन्म देते हैं। ये सांप अंडे नहीं रखते हैं और ये ज़्यादातर ज़मीन में रहना पसंद करते हैं। तो दोस्तों जो common sand boa जो सांप है ये आमतौर पर रेड फॉक्स सैंड बोवा की तरह ही पाया जाता है, और common sand boa जो है ये आ, इसे रसल्स सैंड बोवा भी बोलते हैं, क्योंकि ये रसल वाइपर की तरह दिखता है इसलिए इसको रसल्स रसल्स बोवा भी बोलते हैं। और ये आमतौर पर पाया जाता है ये सांप भी। तीसरी स्पीसीज़ है वो थोड़ी रेयर है, लेकिन रेड सैंड बोवा और common sand boa ये आमतौर पर देखा जाता है अपने भारत में हर जगह पर, कुछ जगहों पर कर कम और कुछ जगहों पर ज़्यादा। दोस्तों जैसे मैंने बता दिया कि सारे सांप जो बोवास की फैमिली है शर्मीली होती हैं, बाइट बहुत कम करती हैं, लेकिन आ, ये common sand boa अगर बाइट कर ले तो काफ़ी पेनफुल इसकी बाइट होएगी, काफ़ी ज़ख्म बना सकता है आपको। हालांकि बाइट नहीं करता है, बहुत कम करता है, लेकिन कर ले तो काफ़ी पेनफुल बाइट इसकी होती है। सांपों में बहुत सारे सांप जो होते हैं वो काफ़ी शर्मीले भी होते हैं, बहुत सारे सांप ऐसे होते हैं एक ही स्पीसीज़ के जो आक्रामक भी होते हैं। तो सांपों के बारे में ये कहना बिल्कुल ही गलत है कि किसी एक स्पीसीज़ के बारे में हम ये बताएँ कि ये पूरी की पूरी स्पीसीज़ ऐसी है, क्योंकि एक शर्मीली स्पीसीज़ भी बहुत ज़्यादा आक्रामक हो सकती है और एक आक्रामक स्पीसीज़ भी बहुत ज़्यादा शर्मीली हो सकती है। तो ये है common sand boa, आप इसको अच्छे से पहचान लें। और तीसरी स्पीसीज़ जो है दोस्तों, अब बात करते हैं उसके बारे में।
तो दोस्तों अब बात करते हैं तीसरे snake की।
तो वो है विटाकर्स sand boa. दोस्तों विटाकर्स काफ़ी रेयर है और हमारे जो भारत के साउथ जो एरिया है हमारा, वहाँ पर ये मिलते हैं, पाए जाते हैं।
ईस्ट और।
दोस्तों अपना common sand boa और विटाकर्स sand boa के अंदर सिमिलरिटी है, यानी कि इसको पहचानना या इनके अंदर डिफरेंस को पहचानना या कौन सा common sand boa है कौन सा विटाकर्स है, ये थोड़ा सा मुश्किल होता है। हालांकि ये हम लोगों के लिए आसान है और अगर आप नए हैं और आपको नहीं पता है तो मैं बता दूं कि जो common sand boa है, जो इसकी स्किन होती है ये काफ़ी खुरदुरी होती है और दानेदार होती है। एग्जाम्पल देंगे हम, अगर आप रेस्क्यूअर हैं तो आप जान जाएंगे कि रसल वाइपर की स्किन जो होती है वो खुरदुरी होती है, दानेदार होती है, और अजगर की स्किन होती है वो स्मूथ होती है। उसी तरह से जो common sand boa है, आप देखें मैं दिखा रहा हूँ, आप इसकी जो पूरी त्वचा है, जो पूरी स्किन है वो खुरदुरी होती है, दानेदार होती है, रफ होती है, और दुम की तरफ जाएंगे तो वो काफ़ी दाने उभरे हुए दिखाई देंगे। और जो विटाकर sand boa है, इसकी स्किन स्मूथ होती है, चिकनी होती है। बात करें तो जो विटाकर्स जो sand boa है, इसकी जो दुम होती है वो काफ़ी मोटी होती है, लेकिन common sand boa की दुम थोड़ी सी पतली होती हुई जाती है। ये एक दूसरा डिफरेंस भी है। तो इजी है पहचानना, ऐसा कोई मुश्किल नहीं है। आम इंसान के लिए तो मुश्किल है कि देखने में दोनों एक जैसे लगते हैं, लेकिन आप अगर सांप को देखेंगे पहचान करके, अगर एक बार आप हाथ लगा लें विटाकर sand boa को और एक बार हाथ लगा लें common sand boa को, तो आप दूर से बता देंगे कौन सा विटाकर्स है कौन सा common sand boa है। दोस्तों अब बात करते हैं हम एक ऐसे सांप की जो कि बोवाज में से ही है, लेकिन आप देखिए पहले इमेज, इसको बोलते हैं black sand boa. इसका कोई नाम तो नहीं है, लेकिन क्योंकि ये काला कलर है इसलिए इसको black sand boa कह सकते हैं। हो सकता है आपको लगे ये अलग स्पीसीज़ है, लेकिन आपको बता दें ये स्पीसीज़ असल में red sand boa की ही स्पीसीज़ है। कुछ सांपों में ऐसा रेयर स्पीसीज़ बन जाती है, यानी कि ब्लैक कलर हो जाता है। दोस्तों अब फाइनली बात करते हैं कि ये तीनों जो स्पीसीज़ हैं हमारे यहाँ, यानी red sand boa, common sand boa और विटाकरी sand boa की, आ, कुछ भी रह गया हो या कुछ भी इन सांपों के बारे में अगर आपको जानना हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं और जो भी मुझे पता होगा मैं ज़रूर बताऊंगा। सो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ये भी ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और जानकारी या किसी और सांप के साथ में। तब तक के लिए वेट। Thank you दोस्तों।